बात करेंगे आज आपको बताएँ भाजपा के कद्दावर नेता दिगंबर सिंह का निधन हो गया, जिसके बाद पूरे राजस्थान में शोक की लहर है। JAN TV से एक मुलाकात कार्यक्रम में दिगंबर सिंह के कुछ सीन हम आपको दिखाते हैं।
एक मुलाकात में हमारे साथ हैं राजस्थान प्रदेश भाजपा के वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री डॉक्टर दिगंबर सिंह जी। सिंह साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद योगेंद्र जी।
डॉक्टर साहब, आप पेशे से डॉक्टर
जी।
और डॉक्टर भगवान, लेकिन आपने राजनीति क्यों चुनी?
एक्चुअली मैं दस बारह साल करीब तो मैंने सरकारी नौकरी की, करीब बारह साल ही अपना हॉस्पिटल मैंने चलाया। मुझे लगता है कि मेरे दिमाग एक बात थी कि वास्तव में अगर जनता की सेवा करनी है, पीड़ित मानवता की सेवा करनी है, गरीब का सहायता करनी है, तो समाज सेवा का राजनीति भी एक बहुत अच्छा माध्यम है। और इसी विचार को चलते मैं भारतीय जनता पार्टी मैंने ज्वाइन की और राजनीति में आया।
करीब पंद्रह बीस साल पहले आपने राजनीति का,
मैं 93 में पहला मैंने चुनाव लड़ा था और उसी समय भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की।
करीब बीस साल का सफर आपने राजनीति का तय किया, लेकिन उस वक्त के जो राजनीतिक मूल्य थे आज के, कितना परिवर्तन देख रहे हैं?
जी। डेफिनेटली केवल राजनीतिक मूल्य नहीं, पूरे समाज के मूल्य का जो है ना, जो हमारा एक पतन हो रहा है, हमारा सबसे बड़ा लॉस आज़ादी के बाद अगर कुछ हमने देखा है तो हमारा जो एक समाज का चरित्र में जो गिरावट आ रही है, मैं समझता हूँ आजकल अखबार पढ़ते हैं, न्यूज़ सुनते हैं, वैसे भी जब कुछ सुनने को लोगों से मिलता है तो ऐसा लगता है कि सिवाय आ, समाज में वैमनस्यता, चोरी, डकैती, अपहरण, बलात्कार, बेईमानी, भ्रष्टाचारी, ऐसा लगता है कि पूरा समाज ने अपना जो एक मॉरल वैल्यूज थी उसको त्याग करके, उसको एक तरफ छोड़ के और एक दूसरा रास्ता हमारे यहाँ अपना लिया है, जो हमारे लिए बहुत बड़ा नुकसान का हमारे समाज के लिए बात है।
पतन हो रहा है। जी देखिए, आप डॉक्टर रहे, किसी का भी इलाज होता था तो वो बेचारा तीन बार कहता था कि डॉक्टर साहब बहुत अच्छा काम किया आपने, इसके जीवन बचाया, आपने इसको ठीक किया। लेकिन राजनीति में आप कितने काम करते रहो, चाहे वो समाज के लोग हों या फिर कार्यकर्ता हों, और लगातार पांच साल पहले वक्त जैसा वक्त नहीं है, हमेशा आपको सक्रिय भी रहना पड़ेगा, पैसे भी काफी खर्च होते हैं, समय भी काफी खर्च होता है, लेकिन बावजूद उसके भी एक शंका हमेशा बनी रहती है कि पता नहीं भविष्य क्या होगा।
देखिए, एज ए डॉक्टर जब पेशेंट के मुंह से हमको एक तरह से वो मिलता था आशीर्वाद, कोई पेशेंट ठीक होकर जाता था, कहीं भी मिलता था तो बड़े आ, उससे सद्भावना के साथ नमस्कार करना, आजत एक इज्जत आबरू करना। और मैं समझता हूँ कि राजनीति में भी अगर आदमी सही भावना से काम करे तो उसकी कदर होती है, निश्चित रूप से कदर होती है। और जनता जब मौका आता है, चाहे पहले कुछ भी हवाएं चलती रहें, परंतु जब चुनाव का मौका आता है और जब आदमी वोट डालने के लिए मशीन के सामने खड़ा होता है, उसके सामने सारी तस्वीरें आती हैं और आत्मा से निर्णय करके वोट देता है। और इसका जीता जाता उदाहरण मेरा पिछले चुनाव में मैंने देख लिया कि एक ऐसे चुनाव में जनता ने मेरा आशीर्वाद मुझे दिया और मुझे पूर्ण विश्वास था, पर मेरे अलावा शायद ही किसी को पता होगा मैं चुनाव जीत के आऊंगा, but I was hundred percent sure कि मैं चुनाव जीतूंगा। और वो सब काम केवल मेरी जो सेवा अपने क्षेत्र में, लोगों की जो मदद मेरे अपने क्षेत्र में की है, जो विकास के काम क्षेत्र में हमने किए, उसके कारण से मुझे पूर्ण विश्वास था।
लेकिन आम धारणा, क्योंकि आप तो राजनीतिज्ञों के बीच में बैठते हैं, आपके साथियों के बीच में भी बैठते हैं, आम जो चर्चा रहती है।
देखिए, आम चर्चा ये बात सही है, क्योंकि आदमी के दस काम हो जाए और एक काम बाई चांस नहीं हो पाए, प्रयास करने के बावजूद नहीं हो पाए, तो कुछ लोग, कुछ परसेंटेज ऐसे भी लोग हैं जो पूरे पहले नौ काम किए हुए उनका भी अपना वो भूल जाते हैं। परंतु ज्यादातर लोग ऐसे नहीं है, ज्यादातर लोग मानते हैं कोई एक काम अगर नहीं भी हो पाया तो किसी कारणवश नहीं हो सकता है, नहीं हो पाया हो, काम होने की स्थिति में नहीं होगा। अब जो काम एक तरह से नियम में नहीं आ रहा, नहीं हो सकता तो नहीं हो सकता, मेरे लिए भी, आपके लिए और सबके लिए वो है। तो ये बात समझाने की है, परंतु उनके साथ, जनता के साथ में आपको स्पष्ट अपना मन से काम करना पड़ेगा। आप बिल्कुल अगर उनको एक तरह से ब्लफ करेंगे, झूठ बोलेंगे, अब लोग कहते हैं कि राजनीति में कभी मना नहीं करनी चाहिए, मैं कहता हूं कि बिल्कुल करनी चाहिए। अगर कोई काम होने लायक नहीं है तो आदमी को मना कर देनी चाहिए, उसको कभी ब्लफ नहीं करना चाहिए, जिससे बेचारे उसका समय खराब नहीं हो, उसका पैसा खराब नहीं हो, आने जाने में किराया भाड़े में उसका पैसा खराब नहीं हो।
तो मना कर